नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, हाय, केम छो, क्या हाल चाल गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है शिवम गुप्ता और आप देख रहे हो engineers adda. गाइस यहाँ पर मैं आ चुका हूँ आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छे से खुशखबरी लेकर के, that is BHARAT ELECTRONICS LIMITED BEL ने मैकेनिकल इंजीनियरिंग और electronics इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया से वैकेंसी निकाली है। बेसिकली मैं मैकेनिकल के बारे में बात करूँगा। नंबर ऑफ पोस्ट 18 है, आ, कुछ नहीं, 18 पोस्ट भी कम नहीं है मेरे भाई, जिसको सेलेक्ट होना उसके लिए तो एक ही पोस्ट ज़रूरी है। और यहाँ पर आइए डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले गाइस मैं आप लोगों को बता दूं, इसके बारे में तो मैं आपसे डिस्कशन करूंगा बाद में, पहले तो हम BEL के बारे में बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो आप लोगों को पोस्ट आई है डिप्यूटी इंजीनियर की आई है मैकेनिकल इंजीनियर पे, डिप्यूटी इंजीनियर की electronics पे, जिसमें 18 पोस्ट हैं, जिनमें से जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है उसके लिए 10 पोस्ट हैं, then E W S के लिए 1, ओबीसी के लिए 4, एससी के लिए 2, एसटी के लिए 1, राइट। और इसमें जो आप लोगों से मांगा है ना वो डिप्लोमा नहीं, बीटेक मांगा है। उन्होंने बोला है B BTech BSc engineering 4 years की या फिर AMIE या फिर इक्विवेलेंट कंसर्न डिसिप्लिन से आपका होना चाहिए, right. Qualified on work experience जो उन्होंने बोला है मिनिमम 1 साल का, तो मतलब आप समझ रहे हो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कम हो जाती हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस, वर्क एक्सपीरियंस मिनिमम 1 साल का होना चाहिए, ये कई लोगों को नहीं मिलता। फिर उसके बाद देखा जाए तो इसकी जो मतलब एज लिमिट दी गई है वो दी गई है आप लोगों की 28 ईयर्स, और ये आप लोगों की जो कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब होती है वैसे इसमें आगे जाकर के आपका परमानेंट कर दिया जाता है जब आपकी चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं, वो 5 ईयर्स की है, राइट। इसमें जो एक बहुत ही अच्छी खास बात मुझे लगी है इसका payment, right. Okay, general EWS के लिए 28 साल इसकी मैक्सिमम एज है, ओबीसी के लिए 31 इयर्स, एससी एसटी के लिए 33, राइट। और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स होंगे, मतलब पीडब्ल्यूबीडी के जो कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए 10 इयर्स का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। प्लस उसके साथ इसकी पे स्केल के बारे में गाइज अगर मैं बात करूं तो पे स्केल इसकी जाती है 40,000 से लेकर के 1,40,000 तक की, राइट। फिर उसके बाद इसमें अलाउंसेस बहुत सारे हैं। अगर मैं बात करूं तो बेसिक पे के अलावा आप लोगों को मिलेंगे डियरनेस अलाउंसेस जिसे डीए बोलते हैं, हाउस रेंट अलाउंसेस एचआरए जिसे बोलते हैं, 35% of the basic pay as the prerequisites, performance related pay PRP, then medical facilities हो गया, प्रोविडेंट फंड हो गया, ग्रेचुटी हो गया as per the company rules, जो आप लोगों के पैकेज में आप लोगों को ऐड करके मिलेंगे। तो ये सैलरी के ऊपर से आपको मिलते हैं। क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। डिसिप्लिन में अगर देखा जाए तो electronics में आप लोगों को electronics, electronics communication, electronics and telecommunication और टेलीकम्युनिकेशन, ये आपकी पोस्ट है। मैकेनिकल में देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, राइट। ओके, फिर उसके बाद गाइज इन्होंने यहाँ पर बोला है कि जो भी आप रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन से हैं, आप लोगों की जो डिग्री है वो आप लोगों को जो डिसिप्लिन पे मिल रही है ना, उसको एक तरीके से देखा जाए तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पे उसको फिल करना है, स्पेशलाइजेशन मेंशन्ड होना चाहिए, मतलब मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही लिखा होना चाहिए। फिर ये नहीं हो कि ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से हैं तो भी फिल कर दिया, या फिर आप प्रोडक्शन इंजीनियरिंग से हैं तो भी फिल कर दिया, नहीं।
मैकेनिकल का है तो सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल पे जाएगा। For the post indicated above the candidate should have the qualified from UGC approved AICTE और यूजीसी अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट, मतलब रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, बेसिकली ये कहना चाह रहा है, राइट। फिर उसके बाद है in case, in case any university institution और the college is following the evaluation system CGPA, DGPA, OGPA और grade letter what wherever applicable, it is mandatory for the candidate to submit the proof of the percentage issued by the university college awarded class along with the degree certificate. अब इसका कहने का मतलब क्या है कि जो आपकी डिग्री होती है जिसमें ग्रेड लिखा होता है CGPA and all, उसके पीछे देखोगे तो उसको कन्वर्ट करने का फॉर्मूला भी लिखा होता है, उससे कन्वर्ट करके आप लोगों को यहाँ पर परसेंटेज के बारे में बताना है, राइट। फिर वन ईयर का इन्होंने क्या मांग लिया आप लोगों का, इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस के लिए मांग लिया सर्टिफिकेट, तो ये सर्टिफिकेट तो आपको बन ही जाता है और मिल भी जाता है, और आप लोगों में से बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इसमें काम भी करा हुआ होता है, तो इसलिए ये इतना ज़्यादा बड़ा नहीं होता। electronics के बाद अगर हम जाएं जॉब स्पेसिफिकेशन में, तो जॉब स्पेसिफिकेशन कहाँ कहाँ पर होंगी इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे लिखा है these vacancies for the site installation, commissioning, operations and maintenance support, design, production, testing, product assurance, quality assurance, sales, commercial, marketing, sub contract etcetera, BEL equipment systems, right. और कस्टमर साइट्स कहाँ होंगी, दिल्ली, गुजरात, कर्नाटका, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल, अंडमान एंड निकोबार, महाराष्ट्र और anywhere in India based on the management decision. मतलब देखा जाए तो इतनी सारी स्टेट्स हैं, सोचो बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग यहाँ पर इसमें परफॉर्म कर सकते हैं। फिर उसके बाद गाइज और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, कह रहा है initial posting of the engineers at any location in India is sole discretion of the BEL management. BEL also reserves the right of the posting of any engineer anywhere और rotational basis in due course of the service. मतलब कहने का क्या हो गया कि भाई आपकी पोस्ट कहीं पर भी हो सकती है, ऐसा नहीं है कि नहीं आप हरियाणा से हैं तो सिर्फ हरियाणा के ही आप जगह मिलेगी, कहीं पे भी हो सकता है, या फिर आपकी पोस्टिंग चेंज भी हो सकती है आप लोगों की टेन्योर में, right. Decision of the place of the initial posting and thereafter rotation of the engineer will be decided by BEL on requirement basis. No such request from the candidate will be entertained. मतलब अगर आप बोले मालिक कर दीजिए तो नहीं हो पाएगा, राइट। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर कोई रिसोर्सेज या फिर कोई भी सोर्स नहीं चलेगा, कोई भी यहाँ पर आप लोगों की रिक्वेस्ट नहीं मानी जाएगी, अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ही आप लोगों की पोस्टिंग होगी, ठीक है। इसका जो फॉर्म था कुछ सेवन फोर्टी, सॉरी फोर सेवेंटी के करीबन था, हाँ ये लिखा हुआ है। Candidate belonging to the general category will have four seventy two rupees, चार सौ बहत्तर रुपये का फॉर्म होगा, चार सौ रुपये प्लस जीएसटी अट्ठारह परसेंट लगा करके, राइट। और फिर उसके बाद इन्होंने आ, सारी चीज़ें बता दिया है दैट आप इसको एप्लीकेशन कैसे फॉर्म भर सकते हैं, ऑफलाइन पे एसबीआई से कलेक्ट करना पड़ेगा, ये वाली चीज़ें हैं। और दूसरी चीज़ ये भी है कि अगर आप लोगों ने एक बार फॉर्म भर दिया उसके बाद फ़ी रिफंड नहीं होगी, सोच समझ के भरिएगा, राइट। वैसे मुझे लगता नहीं कि आपको फ़ी रिफंड की कोई भी ज़रूरत होगी, क्योंकि फॉर्म इंसान भरता ही इसीलिए है ताकि आप लोग बहुत अच्छे तरीके से सिलेक्शन ले सके। अप्लाई करने का तरीका बता दिया, इंटरनेट में जाइएगा, ये वेबसाइट लिखी हुई है H T T P dot job apply dot in B E L दो हज़ार तेईस A U G D E G Z B, क्या लिखा है, A U G D E G Z B, इस पे आप लोगों को एंटर करना है। फिर उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म भर देना है। एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद सारी चीज़ें अच्छे से सबमिट करिएगा, पढ़ के करिएगा क्योंकि चेंज नहीं होगा, राइट। फिर उसके बाद इसका जो सारी चीज़ें इन्होंने बोली हैं, क्या क्या चाहिए, स्कैन पासपोर्ट फोटो चाहिए, अगर आप लोगों के S S C I S C के मार्क्स हैं कुछ भी है तो उसका डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ जो टेंथ का होता है, राइट, बेसिकली इसका ट्वेल्थ क्लास डिप्लोमा की मार्कशीट भी लग जाएगी आपकी प्रूफ के लिए। प्रूफ नॉर्म्स में जो सी जी पी ए वगैरह दिया उसका भी लेटर का आपको जो सर्टिफिकेट है वो भी लगेगा, राइट। फिर उसके बाद आप लोगों को जो आपने अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब में काम कर रहे हैं या फिर किसी भी जगह कर रहे हो और वहाँ से अगर आप बाहर आते हैं देन नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी आप लोगों को ज़रूरी होगा, राइट। फिर उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं जनरल कैंडिडेट्स के लिए वही सारी इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों को मिलती है कि इंडियन होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, राइट, ये सारी चीज़ें इन्होंने बताई हैं कैंडिडेट्स के बारे में, राइट, ठीक है। Applicant should have sound health, है ना, बीमारी मार नहीं होना चाहिए, ये सारी चीज़ें। तो ये तो बहुत जनरल बताया। फिर उसके बाद ये चीज़ आ जाती है कि start date of the application कब की है, चौदह अगस्त की है। लास्ट डेट आप लोगों को दे दिया है that is ninth of September, right. और इसका जो एग्जाम होगा, रिटन टेस्ट होगा एक ही, और वो होगा आप लोगों का फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में, राइट। इसके अलावा इन्होंने और भी कुछ नहीं बताया है कि इसके एग्जाम में आपको क्या मिलेगा। Then guys whenever you don't have anything to know कि भाई सब्जेक्ट में इन्होंने सिलेबस नहीं बताया, इन्होंने पैटर्न नहीं बताया, तब मुझे कैसे तैयारी करनी है, then I will suggest you all, जब आप तैयारी करो तो फिर आपकी तैयारी होनी चाहिए एसएससी लेवल पे, एसएससी JE लेवल पे, क्योंकि ऑल्दो जितने भी एग्जाम होते हैं थोड़े थोड़े डिफरेंट होते हैं, लेकिन सभी का जो बेस रहता है मोस्ट ऑफ द एग्जाम्स का वो एसएससी JE लेवल का होता है। अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं अक्टूबर फर्स्ट तक तो आप लोग दो चीज़ें कर सकते हैं, एक तो महापैक ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप लोग शंखनाद बैच में जा सकते हैं, क्योंकि एसएससी JE के लिए दो महीनों में पूरा सिलेबस तैयार करवाया जा रहा है। लगभग आठ से दस घंटे की डेली की क्लासेस चल रही हैं, मैकेनिकल की भी चल रही है, इलेक्ट्रिकल की चल रही है, इलेक्ट्रॉनिक्स की तो नहीं, मैकेनिकल की भी चल रही है। तो गाइज आप सभी लोग चाहें तो जाकर के इसको ज्वाइन कर सकते हैं बैच को। महापैक करते हैं तो आपके आगे आने वाले एग्जाम्स में भी फ़ायदा करेगा, और शंखनाद बैच तो फॉर श्योर आपको हेल्प करेगा आपके BEL के एग्जामिनेशन के लिए भी, तो आप लोग जाके यूज़ कर सकते हैं। जब भी कभी जाइए तो मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए यूज़ करिए कोड वाई वन डबल सिक्स, जिसको आप, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और एप्लीकेशन के थ्रू जाइएगा सो दैट आप लोगों को फ़ायदा मिले एक परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट का, राइट, क्योंकि उसमें कॉइन्स वगैरह मिल जाते हैं। तो यही सारी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आप लोगों को दी है। फॉर्म बहुत अच्छा है, एक बार वेबसाइट ज़रूर चेक करिएगा जिससे आपको फ़ायदा ज़रूर मिले, ठीक है। तो गाइज मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।